Hi guys, Rupali's Indian kitchen में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी है poha pakoda. आलू के पकोड़े, प्याज के पकोड़े या फिर मिर्च के पकोड़े तो हमेशा घर पे बनते ही रहते हैं। और देखिए इनका क्रंच परफेक्ट परफेक्ट crispy और क्रंची बने हैं। और आप इसे ज़्यादा देर तक भी बना के रखेंगे ना तो ये ऐसे ही crispy बने रहते हैं। तो चलिए इस तरीके के यूनिक थोड़े से अलग स्टाइल के पकौड़े ट्राई करते हैं जो आपने कभी ट्राई नहीं किए होंगे। और स्वाद में तो इतने टेस्टी बनते हैं कि जो भी खाएगा वो जान ही नहीं पाएगा कि इसे कैसे बनाया है। फ्रेंड्स, हमेशा से मेरी यही कोशिश रहती है कि आपके साथ एक परफेक्ट रेसिपी शेयर की जाए। poha pakoda है तो पोहा तो लगेगा ही। जी हाँ दोस्तों, ये वही पोहा है जो सवेरे हम नाश्ते में इस्तेमाल करते हैं। ये मैंने डेढ़ कप लिया है। आपके घर में जितने फैमिली मेम्बर है उसके हिसाब से आप पोहा को एडजस्ट कर लीजिए। अब इसे दो तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लेते हैं। इससे जो कचरा वगैरह है या फिर स्टार्च का पानी है वो सारा निकल जाएगा। पोहे अच्छे से धुल चुके हैं, अब पानी को निकाल देते हैं। crispy और क्रंची पोहा बनाने के लिए और अच्छे से टेस्ट लाने के लिए इसमें डाल देते हैं दो टेबलस्पून फ्रेश दही। ध्यान रखना है कि दही फ्रेश ही हो, खट्टा बिल्कुल ना हो। मिला देते हैं इसे अच्छे से। अभी तक ये पोहा थोड़ा सा सख्ती है, इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे सॉफ्ट बना लेना है। पानी मैंने वन थर्ड कप यानी पाँच टेबल स्पून के करीब करीब इस्तेमाल किया है। आपको अगर इसमें दही पसंद नहीं है तो आप इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं, या फिर नींबू का रस और दही दोनों पसंद नहीं है तो सिर्फ पानी में भी इसे भिगो के ले सकते हैं। अब इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। आपको इसे सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट कराना है, ज़्यादा रेस्ट कराने की कोई ज़रूरत नहीं। टाइम मैंने आपको दिखा दिया है, पंद्रह मिनट पूरे हो चुके हैं और इसका रेस्ट करने का टाइम ख़त्म हो गया है। और आप इसे देख सकते हैं कि पूरा पानी पोहा ने अच्छे से सोख कर लिया है। दोनों उंगलियों में लेके अगर इसे दबा दिया जाए तो ये अच्छे से मैश हो रहे हैं, यानी ये एकदम परफेक्ट है। बाउल मेरा थोड़ा सा छोटा है, इसलिए बड़े से बाउल में इसे ट्रांसफ़र कर लिया है। दोस्तों, सवेरे का नाश्ता बने और वो हेल्दी ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, इसलिए ऐड करेंगे दो टेबलस्पून बारीक कटी हुई गाजर। एक छोटा सा प्याज बारीक काट के लिया है, नाप के अगर देखेंगे तो ये वन थर्ड कप है। प्याज को आप लंबा भी काट सकते हैं, लेकिन बारीक काटना है। एक आलू लेके इसे कद्दूकस कर लेना है और इसे साफ पानी से अच्छे से धो लेना है। आलू की साइज़ अगर समझ में ना आए तो आलू हाफ कप लिया है। जब भी हम पोहा बनाते हैं तो curry leaves का एक अलग ही स्वाद रहता है, इसीलिए सात आठ curry leaves काट के डाल दिए हैं और दो तीन मिर्च को भी बारीक काट लिया है। curry leaves totally optional है। अब इसमें जाएगी red chilli pdr, ये वन टीस्पून ली है। पहले भी ग्रीन चिली इस्तेमाल की है, इसलिए तीखा थोड़ा सा कम ही डालें। अब ध्यान से सुनिए दोस्तों, ये है पोहा का मेन इंग्रेडिएंट। ये है वन टीस्पून सौंफ और वन टीस्पून धनिया का दरदरा सा पाउडर, दोनों ही कच्चे ही लिए हैं। कलर के लिए हल्दी डाल दी है वन फोर टीस्पून और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है।
अब इसमें जाएगा ढेर सारा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। आप इसमें चाट मसाला, आमचूर पाउडर या फिर गरम मसाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है। अब इसमें बाइंडिंग लाने के लिए डाल देना है पाँच टेबलस्पून बेसन। बेसन यानी चना दाल का आटा जो हम भजिया पकौड़े में इस्तेमाल करते हैं। मिक्स करते वक्त पानी का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि इसमें जो सब्जियां डाली है वो भी पानी छोड़ती है और जो poha लिया है वो भी अच्छे से सोक कर लिया है। आप इसमें कच्चे आलू की जगह कद्दूकस की हुई पत्ता गोभी या फिर लौकी या फिर उबला हुआ आलू भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। पकौड़ों को ज़्यादा देर तक crispy और क्रंची बनाए रखने के लिए इसमें डालेंगे तड़का। ये जो तड़का है वो दो तरीके से काम करेगा। एक तो बिना सोडा के भी ये गरम तेल की वजह से पकौड़े crispy बनेंगे और इसमें जो safed til डाला है वो चटकने के बाद पकौड़ों को और भी टेस्टी बना देगी। तड़के में वन टीस्पून राई, दो पिंच hing और वन टीस्पून safed til डाली है। तड़के को poha के ऊपर डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स कुछ इस तरीके से करना है कि ये सब इकट्ठा हो जाए, एक साथ हो जाए और इसका अच्छा गोला बन जाए। यहाँ एक टिप है दोस्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है कि मिक्सचर बना दिया और चार पाँच घंटे के बाद इसे तलना है। थोड़ी देर बाद बैटर थोड़ा सा पतला हो जाता है। जो हमने इसमें सब्जियां यूज़ की है वो नमक के साथ मिलके थोड़ा सा पानी छोड़ती है और, और पकौड़ों का जो शेप बनता है वो परफेक्ट नहीं बनता। मिक्सचर की कंसिस्टेंसी तो आपने देख ही ली है, तो चलिए इसके पकौड़े तलते हैं। ऑयल मैंने गरम करने के लिए रख दिया है। अब इसे गोला डाल के चेक कर लेते हैं ये गरम हुआ है या नहीं। इसमें बबल्स आ रहे हैं इसलिए अच्छे से गरम हो गया है। बैटर के छोटे-छोटे गोले लेने हैं और ऑयल में डालते जाना है। यह पकौड़ों का जो शेप है वो कुछ मैटर करता है नहीं, ऐसे भी आप डाल सकते हैं और आप इसे शेप भी दे सकते हैं। एक बैच में उतने ही पकौड़े डालने हैं जितने आप आराम से हैंडल कर सकते हो और वो एक दूसरे से बिल्कुल ना चिपके। ऐसा नहीं करना कि इसे लगातार चलाते रहना है, थोड़ी देर इसे फ्राई होने देना है, उसके बाद ही इसे चम्मच से पलट लेना है। जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है, फ्राई होने के लिए थोड़ा सा टाइम देना है। और ये देखिए पकौड़ों को परफेक्ट गोल्डन कलर आने तक अच्छे से फ्राई कर लिया है। ये तो हो गई एक बैच, ऐसे ही दूसरे जो पकौड़े बचे हैं उसे भी फ्राई कर लेते हैं। सारे पकौड़े डाल दिए हैं, इसे भी गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेते हैं। और ये देखिए ये भी परफेक्ट फ्राई हो चुके हैं। वाव, एकदम लाजवाब। और जो हमने इसमें चीज़ें डाली है वो भी देखिए कितनी उभर के आई है। इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। ऐसे crispy और लाजवाब पकौड़ों के साथ अगर तीखी तीखी मिर्ची खाने को मिल जाए तो स्वाद में चार चांद लग जाए। जब भी हम मिर्ची को ऑयल में तलते हैं तो वो मिर्ची ऑयल में चटकने लगती है और कभी-कभी तो इतनी चटकती है कि उसके जो अंदर के जो बीज रहते हैं वो ही बाहर उड़ने लगते हैं। ऐसा ना हो इसलिए यहाँ पे एक टिप है, जैसे मैंने दिखाया वैसे मिर्ची को अंदर से काट लिया है। इससे क्या होगा, मिर्ची ऑयल में डालने के बाद मिर्ची के जो बीज है वो बाहर बिल्कुल नहीं उड़ेंगे और आपके हाथ पे भी नहीं आएंगे।
मिर्ची का जो ऊपर का पार्ट रहता है, सिर्फ़ उसको ही चीरा लगाया है, दो टुकड़े नहीं किए हैं। जब भी आप पकौड़े के साथ खाने के लिए मिर्ची को फ्राई करेंगे तो इसी तरीके से चीरा लगा के उसे फ्राई करें। एक प्लेट में इसे निकाल लेते हैं और ये मिर्ची खाने के लिए तीखी बिल्कुल ना लगे और स्वाद में भी बढ़िया लगे, इसके लिए ऊपर से थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। मिला देते हैं इसे अच्छे से। और ये मिर्ची पकौड़ों के साथ खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। ठेले पर जो मिर्ची मिलती है वो इसी तरीके से बनती है। तो ये लीजिए दोस्तों, इंतज़ार ख़त्म हो गया। आज की यूनिक और थोड़ी सी अलग तरीके की crispy और क्रंची poha pakoda की रेसिपी खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। क्या आप इस रेसिपी को ट्राई करना चाहेंगे? अगर करना चाहेंगे तो कमेंट बॉक्स में यस करके मुझे ज़रूर बताएँ। सवेरे का नाश्ता हो या फिर दोपहर की छोटी सी भूख के लिए ये पकौड़े एकदम परफेक्ट है। रेसिपी अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक करिएगा और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करिएगा। और चैनल पे अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड की बेल आइकन को प्रेस करिएगा। ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।